सुनाओ idfc first bank, अब देखिए अठहत्तर रुपये बीस पैसे का प्राइस है, मार्केट टूटा जा रहा है, ऐसे में इलेक्शन का टाइम है तो वो एक इलेक्शन फेवर चल रहा है मार्केट के अंदर, प्रिडिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि होना क्या है। ऐसे में अगर आप बैंकिंग में चले जाएं या पीएसयू में चले जाएं तो दबाव ही दबाव देखने को मिल रहा है। ऊपर से यहाँ पर एक ट्वीट आया था जो कि यहाँ पर हर्ष गोयनका की तरफ से करा गया था कि मार्केट में कुछ स्कैम चल रहा है, तो उस वक्त से अगर आप देखें तो मार्केट में कुछ प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। बट अगर आप idfc first bank की बात करें तो idfc first bank में क्या करना है, क्योंकि idfc first bank एक बैंकिंग स्टॉक है और बैंकिंग को ज़्यादा लेना देना नहीं है इन सभी चीज़ों से। और ओवरऑल अगर आप देखें कोई भी बैंकिंग हो, एक पर्टिकुलर स्टॉक कोई भी अगर अलग सेक्टर का आपको जो है वो उड़ान भरते हुए देख सकता है, बट बैंकिंग में अगर आप देखें तो ऐसा नहीं है कि दो गुना तीन गुना पाँच गुना हो गया स्टॉक, ऐसा आपको देखने को नहीं मिला। तो वो बैंकिंग थोड़ा सा ना वो दूर है इन सभी चीज़ों से। ऐसे में अगर आप देखें तो आपके जो पीयर कंपैरिजन है वो भी ठीक ठाक नहीं कर रहे, क्योंकि आपके जो क्यू फोर के नंबर है वो एकदम मिक्स आए। इस बात को आप समझना होगा। idfc first bank के बारे में हमने समझा और एक सही एक निर्णय जो है वो बनाते हैं, तो यहाँ पर ना उसी हिसाब से सब कुछ चल रहा है जो कि हम पहले से ही एक प्रिडिक्ट करके चल रहे थे और पता ही है वो रेंज में अभी स्टॉक जो है वो घूम रहा है, सिंपल सी बात है। बट आप देखें HDFC bank कुछ ऐसा हाल है, फेडरल बैंक 1510 पर HDFC bank है, कहाँ 1560 का हाई लगा है, स्टॉक में कुछ नहीं है। और बाकी जो पीएसयू बैंक्स हैं वो अभी थोड़ा सा इलेक्शन फेवर में जा चुके हैं, क्योंकि इलेक्शन के टाइम है तो वो पीएसयू ज़्यादा फेवर में रहते हैं, तो वो गिरावट होगी या बढ़ान होगा, जो भी होगा वो उनमें चलेगा। High volatility, but private banking यहाँ पर जो है ना कहीं ना कहीं थोड़ा सा बचता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो मार्केट अगर टूटेगा तो इन पर भी प्रेशर तो पड़ेगा और वो प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। ढाई परसेंट की गिरावट है, हायर साइड स्टॉक तो नहीं टिक पा रहा है। 85 जो हमने बात करी, 85 के ऊपर स्टॉक बिल्कुल भी सस्टेन नहीं कर रहा है। सौ रुपए की तो बहुत दूर की बात है, सौ रुपए की कोई बात ही नहीं। क्यू फोर के नंबर भी ऐसे नहीं है कि ये सौ रुपये या डेढ़ सौ रुपये की जो हम बात कर रहे हैं तो वो ठीक भी हो। एक, एक फैक्ट है, एक रियलिटी है, कंफर्ट है नहीं वैल्यूएशन में। जो भी हो आप देखेंगे तो हायर साइड से जो एक गिरावट आई है वो हमने वापस जो है वो रीच नहीं कर पाई है सौ रुपये की। और वो इसीलिए भी है कि ये क्यू फोर चौथा क्वार्टर है, आपको जो है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बढ़ता हुआ नहीं दिखा, अर्निंग पर शेयर में कोई उछाल नहीं आपको देखने को मिली है। और आप देखिए 18.83 पर आपका जो है वो पी रेशियो चल रहा है, आपका इंडस्ट्री पीयर जो है वो 16.66 का यहाँ पर जो है चल रहा है। सो that उसके कंपैरिजन आपकी जो वैल्यूएशन है वो थोड़ी सी आप उसके ऊपर ही काम कर रहे हैं, तब भी आपको जो है वो वैल्यू मिल रही है। मेरा ये कहना है कि हाँ, ग्रोथ नहीं आ रही है अर्निंग पर शेयर में, हमें ये बात बिल्कुल समझ में आ रही, लेकिन नेगेटिव ग्रोथ नहीं है। नेगेटिव ग्रोथ और ग्रोथ नहीं आ रही है, दोनों बातों में अंतर है।
जो स्टॉक यहाँ पर रिजल्ट ला रहा है वो बिल्कुल स्टेबल रिजल्ट है, कोई आपको जो है फायर वर्क नज़र नहीं आ रहा है कि स्टॉक के प्राइस जो है वो एकदम अपसाइड चले जाए, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि गिरावट आया है बहुत बुरी। तो इसीलिए एक रेंज में है idfc first bank, उस रेंज में आपको जो है काम करना है और उसी से आपको जो है थोड़ा दिन यहाँ पर जो है ना रखना भी है। अब यहाँ पर क्यू वन के नंबर आएंगे, कुछ यहाँ पर जो है फायर वर्क्स अगर आ गए तो, तो ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर जो है वो कुछ माहौल ऐसा ही बन के चला है, मिक्सअप ही है आप देखेंगे बैंकिंग के रिजल्ट्स। हाँ, एक जगह जरूर कंफर्ट आया है, ये प्राइस टू बुक वैल्यू आपका जो है वो 1.72 टाइम पर है, कभी ढाई गुना पर यहाँ पर जो है आईडीएफसी वर्क करने लगा था बिकॉज ऑफ मार्जिन आपके जो है वो सबसे बेहतरीन थे बाकियों के कंपैरिजन। अब अगर आप देखेंगे तो आपके पीयर कंपैरिजन जो है उस हिसाब से। और आज 7 मई है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो म्यूचुअल फंड का जो डेटा है वो कोई फायर वर्क नज़र नहीं आ रहा, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग है, थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ाया गया है अपनी शेयर होल्डिंग्स। तो इस तरीके से अभी तक का जो डेटा 10 मई तक क्लियर हो जाएगा कि क्या आया है क्लियरली, किसने बढ़ाया कितना ज़्यादा। अभी जो डेटा है वो यही बता रहा है कि जो है बस उतना ही है, ठीक है, बिल्कुल एकदम मिक्सअप डेटा है, कोई फायरवर्क नहीं है इस डेटा में। एंड लास्ट, अब देखिए यहाँ पर ना इस पर बात करते हैं क्योंकि उन नंबर्स में अभी ना कुछ रखा नहीं है, ये बात आप समझो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अभी आपको टेक्निकल बेसिस पर चलना है, फंडामेंटल बेसिस पर आप नहीं चल पाओ। फंडामेंटल बेसिस पर अगर आप देखें प्राइस टू बुक वैल्यू ठंडी पड़ी है, बट यहाँ पर जो है आपका कोई ग्रोथ नहीं, ये एक पूरी बात। अभी आप देखेंगे तो आप चल रहे हैं इलेक्शन में, और इलेक्शन के टाइम यहाँ पर जो है ना मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहेगी एक महीने तक। आप देखें, जो कि मैं लगातार कह रहा हूँ, 10 मई से वॉलेटिलिटी जो है वो शुरू हो जाएगी। और वो आप देखिए कि किस तरीके से इंडिया विक्स चल रहा है, वो प्रीमियम आपके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ता है, आप भी एफ एंड ओ के स्टॉक है, ये भी ध्यान रखिए। तो ये चीज़ है, तो आपको थोड़ी सी वॉलेटिलिटी जो है वो झेलनी पड़ेगी मार्केट के साथ, थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना अलग काम करेगा। बट प्राइवेट बैंकिंग पर मैं आपको बताऊं कि कोई भी गिरावट अगर आती है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी ही होगी। idfc first bank में अगर कोई गिरावट आती है, कोई एक सिंगल गिरावट, क्योंकि एक क्या होता है कि मार्केट के अंदर कभी कभार जब एकदम सीट यहाँ पर जो है इधर उधर हो जाती हैं पॉलिटिक्स में, तो यहाँ पर एक डिप दे दिया अचानक से, मार्केट ओपन हुआ 10% नीचे स्टॉक्स ओपन हो गए। मैंने ये सिनेरियो देखा है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो 10% ऊपर अचानक से 5 मिनट के अंदर अंदर पूरा कवर हो गया, ये सिनेरियो डेवलप। तो एक बार झटका दे जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे में अगर अपॉर्चुनिटी मिल जाए तो ये आगे के लिए बेस्ट है, क्योंकि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, स्ट्रॉन्ग कंट्री है और बैंकिंग स्ट्रॉन्ग ही रहेगा। सिंपल सी बात, इस बात को आपको समझना है। तो कोई भी गिरावट, कोई भी अपॉर्चुनिटी मिले, वो एक लोअर लेवल पर बहुत ही अच्छा स्टॉक मिल रहा है।
मैनेजमेंट पर पैसा लगा हुआ, मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग है, उसको आप देखिए बैंकिंग के अंदर। फिलहाल आप देखें पिचहत्तर रुपये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जब तक ये बना हुआ है कोई दिक्कत नहीं है। पिचहत्तर रुपये अगर टूटता है तब एक कहीं ना कहीं एक लगता है कि एक गिरावट यहाँ पर शुरू होगी। और मुझे अभी भी एक लगता है कि एक डिप आपको जो है ना वो देगा, वो इकसठ रुपये तक की देगा, यानी कि सिक्सटी वन तक की। अब वो इस पॉलिटिकल ड्रामा में हो जाए तो एक अच्छी बात है, आपको एक डिप मिल जाए because of market volatility, वो मिल जाए और अचानक से यहाँ से कवर हो जाए, ये अगर देखने को मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। और कहीं ना कहीं IDFC first bank वहाँ अगर किसी ने बाई चांस मिल गया ये और किसी ने बाई कर लिया, सो that आप एक बेहतरीन और एक लंबा टाइम आप रख सकते हैं। ये समझिए वो इकसठ रुपये फिर दिखेगा नहीं कभी, ये तो समझ में आता है। तो पिछहत्तर रुपये और ऊपर में पचासी रुपये, पचासी रुपये निकलेगा तो हायर साइड भैया सोचिएगा। पिछहत्तर रुपये जो है जब तक ये है तब तक ठीक है, टूटेगा तो फिर यहाँ पर गिरावट बढ़ेगी। सो that इस पर थोड़ा सा फोकस करिएगा और अभी थोड़ा सा बचिएगा IDFC first bank में बाई करने के लिए, क्योंकि अभी ना पॉलिटिकल ड्रामा चल रहा है थोड़ा सा, तो वो मार्केट थोड़ा सा इधर उधर इधर उधर कर रहा है, ये एक सबसे बड़ी बात है। तो इन्फ्यूज़ करना है, पैसे डाल रहे हैं तो धीरे धीरे डालिए, एकदम पूरा पैसा मत डालिए। ये ट्रेंड लाइन भी है भाई साहब, ये देखिए किस तरीके से ट्रेंड लाइन है और टिक नहीं पा रहा है। तो अभी अपने को इससे ऊपर निकलना है, जब निकलेगा तो हम इसके ऊपर बात करेंगे। फिलहाल पिछहत्तर रुपये पचासी रुपये ये एक रेंज है, किधर की तरफ पिछहत्तर रुपये के पास है, देखते हैं पिछहत्तर रुपये बचता है या पचासी रुपये आता है, या पचासी रुपये टूटता है तो फिर तो हायर साइड है ही, लेकिन अगर पचहत्तर रुपये टूटता है तो एक कहीं ना कहीं एक गिरावट बनेगी। तो अभी असमंजस है, आप ये कह सकते हैं, क्योंकि वॉलेटिलिटी है मार्केट के अंदर बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल ड्रामा। तो यहाँ पर जो है सिप करिए, ज़्यादा बेहतर है। अभी कोई फायर वर्क्स वाली चीज़ें हैं नहीं, लेकिन आपके सामने एक स्टॉक है जो कि मैनेजमेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बैंकिंग बढ़ रहा है, इससे बढ़िया और क्या बात है। अचानक से फटेगा तो वो चीज़ है, वो फटेगा, वो आपको अचानक से रिटर्न देगा, सीधी सी बात है। तो उसके लिए तैयारी करिए। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। आपके कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।